हेलो दोस्तों तो आलू की आपने तो बहुत सारी रेसिपीज़ खाई हुई तो हम आज एक नई रेसिपी बनाने जा रहे हैं आलू की। तो उसके लिए हम आलूओं को उबाल लेंगे पहले, फिर उसके बाद हम उसे बघारेंगे। तो हम तेल लेंगे फ्राई पैन में, फिर उसके अंदर उसमें डालेंगे हम जीरा आधा चम्मच के करीब, फिर कड़ी पत्ता डालेंगे और उसके बाद उसमें डालेंगे हम एक प्याज कटी हुई और हरी मिर्च। फिर उसके बाद हम कुछ मसाले उसमें डाल देंगे, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और थोड़ा सा चाट मसाला। स्वाद अनुसार नमक डालकर इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। उसके बाद जो हमने आलूओं को छील कर कट करा था, उसे भी हम इसमें डाल देंगे और उसके बाद इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे और इसे अच्छी तरह से हमें मैश कर देना है, क्योंकि जो रेसिपी हम बनाने जा रहे हैं उसमें हमें एकदम मैश आलू चाहिए। तो हम इसे कद्दूकस से भी एकदम अच्छी तरह से मैश कर सकते हैं। आप चाहें तो पहले ही आलूओं को कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो देखिए, हमने मैश करते हुए पूरे आलूओं को मिक्स कर लिया है। अब हम इसके लिए इसके आगे की जो रेसिपी है उसे हम बनाएँगे। तो जब तक ये ठंडा होगा तब तक हम दूसरा आगे का प्रोसेस करेंगे और इसमें थोड़ी सी धनिया भी डाल देंगे। अब लेंगे हम एक दो कटोरी के करीब हम ले लेंगे मैदा। मैदे को हमें छान लेना है। आप कभी भी मैदे और आटे की कोई भी चीज़ बनाएँ तो उसे ज़रूर छानिए, क्योंकि उसमें कुछ न कुछ इस तरह से बड़े-बड़े रहते हैं। और फिर उसके बाद हमें इसमें अजवाइन डालना है, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच भर के हमें तेल डालना। हम जितना तेल डालेंगे और जितना मोयन करेंगे उतना ही ये खस्ता बनेगा। तो इसे और भी खस्ता बनाने के लिए हम इसमें एक चम्मच के करीब घी डाल देंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे हमें नरम आटा गूंद लेना है। आप कभी भी कभी भी आटा गूंधे जब किसी भी चीज़ के लिए तो हमें उसमें थोड़ा ही थोड़ा पानी डालना है, नहीं तो जब अगर आटा गीला हो जाता है तो उसे हम फिट नहीं कर सकते हैं। और आटे में जब थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे तो हमें जितना जिस तरह का आटा चाहिए उस तरह आटा हमें मिल जाता है। तो आटे को हमें 20 मिनट के लिए ढककर छोड़ देना है। उसके बाद हम देखेंगे कि हमारा आटा एकदम अच्छी तरह से मुलायम हो चुका है। अब इसे हम थोड़ा सा मसल लेंगे। आटे को हमें मसलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम जब आटे को मसलते हैं तो उसमें जितने भी लम्स होते हैं वो सारे ख़त्म हो जाते हैं। अब आटे से हमें जितनी बड़ी रोटी बनानी है उस हिसाब से हम आटा निकाल लेंगे और उसका एक पेड़ा बना लेंगे।
अब पेड़े को हमें बेल लेना है। हम इसकी बड़ी सी रोटी बेलेंगे और उसके बाद हम आलू की स्टफिंग लगा देंगे पूरे आटे में। एकदम अच्छी तरह से हमें इसे फैला देना है। उसके बाद हम पिज्ज़ा कटर लेंगे और उसे पिज्ज़ा जिस तरह से कट करते हैं, उस तरह से हमें दोनों तरफ़ से बराबर कट कर देना है। आप चाहें तो इसे चाकू की मदद से भी कट कर सकते हैं। तो देखिए हमने इसे कट कर लिया है। अब इसे हम अंदर की तरफ़ से फोल्ड करेंगे। तो आप चाहें तो इसे बाहर की तरफ़ से भी फोल्ड कर सकते हैं। मैंने कुछ अंदर की तरफ़ से फोल्ड किया है और कुछ स्लाइस हमने बाहर की तरफ़ से भी फोल्ड की है। तो देखिए हमने इसे थोड़ा बाहर की तरफ़ से भी फोल्ड कर लिया है। आप किसी भी डिज़ाइन में इसे बना सकते हैं। अब हम लेंगे तेल। तेल एकदम अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। उसके बाद हम इसे मीडियम आंच पे तलेंगे। जब हम मीडियम आंच पे तलते हैं तो ये बहुत ही खस्ता बनते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। खाएँ और इन्जॉय करें। बाय।